दिर स्टुडेंट टूड़े और टॉपिक इस रोइल्टी एक्काउंस रोइल्टी एकाउंस में पहले की वीडियो में मैंने जनल एंट इन दी बूद अफ लीजी और लैंनलोड और अनलेशेश टेबिल इस पर पहले आपकोडिस्कस कर दिया था आज हम आपके सामने कोपी राइट्स रोयल्टी के बारे में बात करेंगे बट बिफोर स्टार्टिंग कोपी राइट्स रोयल्टी मेरा एक बार फिर आप सभी स्टुडेंट से नन नवेदन है कि करोना महमारी से बचाओ के लिए आप जितना हो सके कम से कम घर से बाहर निकलिए अतिया और शक्कारी होने पर ही घर से बाहर जाएए और घर पर रहकर अपनी पढ़ाई को कीजिए जो प्राबलम आती है वो डिसकस हमारे से कीजिए जो कोश्चन सौल नहीं हो पारे उन कोश्चन का नाम कोश्चन नमबर और बुक किस बुक से वो कोश्चन है वो लिखके भीजिए मैं वो कोश्चन आपको ओनलाइन वीडियो पर कराऊंगा और अगर कोई और छोटी छोटी इंक्वारी आपकी है तो वो मेरे वार्टसप पर मेरी मेल आइडी जो की । उस पर आप मेरे से पूछ सकते हैं और कॉलिज की वेब साइट पर भी जा करके आप डिसकस कर सकते हैं तो स्टुडेंट मेरा फिर से एक बार नम निवेदन है कि जो गायलाइन हमारे डॉक्टर हमारी सरकार ने बनाई है उनका पालन कीजिए अपने आपको सरक्षित रखे लोगों को जागरू कीजिए और इस जागरूपता के साथ आईए चलो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक कॉपी राइट्स रोयल्टी तो स्टुडेंट लेट्स स्टार्ट Here is the meaning of copyright sovereignty Especially जब एक लेखक कोई पुस्तक लिखता है तो उस पुस्तक को कोई भी व्यक्ती बिना लेखक की अनुवती के परकासित नहीं कर सकता लेखक की इस अधिकार को परकाशन का अधिकार या पड़ती लिप्य अधिकार copyrights कहते हैं लेखक अपनी पुस्तक को चापने का अधिकार किसी भी परकासिक को दे सकता है परकासिक अधिकार के सम्मन में भी वही accounting process अपना जाएगा जो की हमने patent royalty में किया था और खनन में किया था तो आईए student यहाँ पर आपके सामने question है जो हम discuss करते हैं here is a question Professor Jen wrote a book on economics and gave their right to its publication to Naviuk publication royalty was fixed at 15% on the printed price of books sold up to the 31st March every year the printed price of the book was a 200 the publisher submitted the account for the four year as following here is royalty rate 15% of the book value and book value is 200 per book and other information is other information is year ended 31st March 211, 12, 13, 14 book printed 1000, 2000, 5 on 10,000 specimen giving 10, 100, 100, 200, 300 book destroyed 100, 100, 200, 300 or closing stock 200, 100, 200 or 400 royalty is paid on first July following अगले महीने की पहली तारिक को पेर होती है open necessary accounts in the book of Naviuk publication तो आईए सुरू करते हैं सबसे पहले एक statement या analysis table बना लेते हैं here is a statement of book sold and royalty due here is number of year सबसे पहले हमने number of year ले लिए उसके बाद in year की book print 1, 2, 5 और 10,000 ले ली plus इसमें opening stock if any given पहले साल कोई stock नहीं है और परतीक अगले साल पिछले साल का closing stock यहां का opening stock होगा जो की closing stock 200, 100, 200 दिया तो ये 200, 100, 200 हमने जोड दिया माइनस इस पेसमें जो वर्स गई 100, 100, 200, 300, 100, 100, 200, 300 गटा ली destroyed जो book हुई वो आप देख रहे हैं 100, 100, 200, 300 वो लेस कर ली और closing stock जो उपर यहां दिया है 200, 100, 2 और 4 ये घटा दिया तो आप देख रहे हैं पहले साल 1000 में से 21 और 400 गए तो 600 बज़े अगले साल 200 में से 2000 प्लस 200 हो गए और इसमें से 300 गए तो 1900 हो गए ऐसे ही 2013 और 14 में number of copies आ गई इन copies का सबसे पहले sale price से multiply करेंगे तो sale price जो multiply किये गई है यहां पर royalty एर्था रेट 15% of 200 डायेट भी निकाल सकते हैं 200 रुपे का 200 रुपे का बना 30 रुपे के हिसाब से royalty होगी यानि कि एक किताब की royalty 30 रुपे हो गई और 30 से multiply करेंगे 600 की 18,000 यहां 57 और 135 और 276 यह आपका analysis stable हो गई यहां पर short working cover recover की बात ही कुछ नहीं है जो royalty आई है उसका payment होगा तो सबसे पहले हम यहां पर बनाते हैं royalty account तो student royalty account जैसा कि आप जानते हैं royalty account में जब royalty दी जाती है तो NT हम करते हैं royalty account debit to landlord अर्था royalty debit to professor जैन होगा तो royalty के debit to professor जैन और by PL account में transfer होगा तो हर साथ इस तरीके से हमने कर लिया two professor जैन by PL to professor जैन by PL to professor जैन by PL to professor जैन by PL और यह 18,000 57,000 135,000 276,000 यह चारों हमने लिख दिये हैं यहाँ पर इस account में यहीं कोई दिक्कत होगी तो आप मुझे बताना discuss करना और मैंने पहले भी आपको बताया है कि कोई भी account अगर कहीं भी आप उस पर अठकते हैं तो निशित रूप से उसकी general entry का एक बात माइन में ही revision कर लें वो धियान कर लें कि उसकी general entry क्या बनी थी तो उससे यह account बन जाएगा next account है प्रोफेसर जैन प्रोफेसर जैन को सबसे पहले साल जब royalty account डेविट टू प्रोफेसर जैन प्रोफेसर जैन के पास by royalty चुकि payment अगले साल किया जा रहा है तो पहले साल by balance रख दिया और अगले साल by balance लिख दिया और इस 18,000 का two payment एक जुलाई को कर दिया फिर इस साल की royalty लिखी वही balance रहे गया to balance CD के लिए ये balance अगले साल by balance की रूम में ले लिया और इसका payment एक जुलाई को two banks 57 करा फिर इस साल 31st March को by royalty 1,35,000 लिया ये balance बचा to balance CD 1,35,000 इस balance को आप देख रहे हैं अगले साल transfer किया 1,35,000 और इस साल कि हमने भाई royalty दो लाग सेथ तरया 2,76,000 ले लिए balance हो गया 4,11,000 और payment to bank 135 का किया balance उतार दिया 276,000 ये balance next year पहुचा दिया गया by balance BD 276 और इसका payment किया गया 276,000 तो day student ये question आपके सामने में ने करा और ध्यान रखिए ये question same आता है figure change हो सकती है, नाम change हो सकता है लेकिन केवल इतना ही किसी भी writer की book से आप question करेंगी, चै किसी भी publication की book से question करें, सम्में ये question है, तो इसको ध्यान रखिए, copyright का question आ सकता है, आईए अब एक और copyright का question मैं आपको आगे करा रहा हूं जिसमें advance royalty या नजराना या सलामी जिसे कहते हैं वो include है और वो भी बहुत महत्पून question है, तो आईए हम उस question के बारे में भी बात करते हैं कि advance royalty या नजराना या सलामी या पगड़ी क्या होता है, तो आईए देखते हैं, next question Baba Ramdev wrote a book on yoga, yoga and give the rights of its publication to Amrit Prakashan for five year and first April from first April 2011 on the following terms on the following terms a lump sum royalty, lump sum royalty जिसे नजराना लिखा है, इसे सलामी भी कहते हैं, इसको पगड़ी भी कहते हैं, इसको एड़ान्स royalty भी कहते हैं, इसको एड़ान्स royalty भी कहते हैं or to the author to first April and a royalty of rupees 20 rupees per copy sold was payable for the each year, subject to a minimum amount 3000 for year, rupees 50,000 for second year and 6 is third year, 60,000 for each year and royalty being paid on 13th, of the following The number of copies sold was 1000, 2000 and 5000 in first year, second year and third year So the necessary leisure account Recording the following injunction in the book of publishers for the three year There is no right to requirement of the short working, accounts are closed on 31st March भाबा रामदेव ने योग पर पुस्तक लिखी, इसके प्रकाशन का अधिकार दे दिया, एक अप्रेयल को 10,000 रुपे एक मुस्त दिये गए, जो कि नजराना के लेखक को दिया गया, तदा परतिवर्स पुस्तक की बीक्यूई पर 20 रुपे रुपे रॉयल्टी हैं, जो पर्थम वर्स में 30,000, दुट्टे वर्स में 50,000 और आगी के परतिवर्स में 60,000 के नियूंतम भुकतान के अधिन थी, अधिकार सुल्प का भुकतान अगली 30 जून को होता है, पर्थम जित्ते तिर्थे में बीकी पुस्तक की संख्या 1, 2, 5 है, परकासक को पुस्तकों के व तो इस्टूडेंट यहां पर इस कोश्चन को करने से पूर, सबसे पहले धियान रखें, एडवांस रोयल्टी, एडवांस रोयल्टी एक लंब सम एमाउंट है, जो लीजी दुआरा लेंडरोड को दी जाती है, वो भी इस सम्मन में दी जाती है, ताकि एक निश्ची समय इसके इसका अधिकार आने किसी व्यक्ति को नहीं दिया जाएगा, जैसे यहां पब्लिकेशन की बात हो रही है, तो यहां पर यह पब्लिशर दुआरा पुस्तक लेखक को एडवांस रोयल्टी या नजराना इसलिए दिया गया है, कि एक निश्ची समय तक वह पुस्तक के परकाशन का अधिकार किसी अने को नहीं देगा, इसे एडवांस रोयल्टी भी कहते हैं, इसे रोयल्टी का पार्ट मत मानिये, और इसका जो हम जर्नल एंटरी बनाते हैं, उससे कोई संपल नहीं है, इसका लेखा भी बिलकुल अलग होगा, जब यह एडवांस रोयल्टी पियर्ड की जाती है तो इसकी एक एंट्री बनती है एडवांस रोयल्टी डेबिट टू बैंक पहले साल एडवांस रोयल्टी या नज्राना डेबिट टू बैंक और फिर इस amount को जिसकी दी आती है इसको उतने भाग से divide कर लेते हैं जितने वर्सों के लिए ये है और उससे divide करके परती एक वर्स की जो amount आती है उसे PL से write of किया जाता है तो जब भी advance royalty का question आएगा तो इसमें एक advance royalty या नजराना या पगड़ी नाम से एक account बनेगा तो आईए देखते हैं इस account को और करते हैं इस question को पहले simple जो कारे है वो ही किया जाएगा चुकि इस question में आपने देखा कि short working को cover recover करने का कोई अधिकार नहीं है तो यहाँ पर simple हर साल की तीन कोला हूंने बना लेने है पहला कोला येर का है जो कि 2012, 13, 14 minimum payment है 30, 40 minimum payment बताया था 30, 40 और 60 और royalty का rate जो कि 20 रुपे पर कोपी है और जो 20 रुपे पर कोपी है पहले साल एक हजार कोपी थी तो 20 जार फिर 2000 कोपी थी तो 40 जार फिर 5 जार कोपी थी तो एक लाग आ गया अब आप देखिए minimum rent और royalty में से जो amount बढ़ी होगी उसका payment किया जाएगा पहले साल minimum rent बढ़ा है 30,000 payment होगा फिर 50,000 minimum rent है उसका payment फिर एक लाख royalty बढ़ी है उसका payment क्योंकि यहाँ पर किसी तरीके से short working को कवर करने का अधिकार नहीं है तो उसकी कोई calculation नहीं की गई है अब बनाते हैं जैसे कि मैंने कहा इसमें एक नया account बनता है advance royalty advance royalty के यहाँ पर जो दिये गए हैं वो 10,000 रुपे दे हैं और इसमें कहा है कि 10,000 रुपे advance royalty के दे के पांच वर्सों के लिए यह अधिकार खरीदे हैं तो यहाँ पर 10,000 को फाइस से डिवाइड कर दीजिए तो 2,000 पर एर पियल से राइट ओफ लोंगे और पहले साल देखो आपने देख रहे हैं यहाँ नहाम लिखा advance royalty या नजराना या सलामी तो यहाँ पर इस accounts को आप बनाएंगे सबसे पहले एंटी करेंगे advance royalty debit to bank तो पहले साल advance royalty में to bank 10,000 दिया अब 10,000 को डिवाइड कर लिजिए 5 से तो यहाँ 2000 पर year PL से राइट ओफ होंगे और फिर एंटी कीजिए PL account debit to advance royalty PL के debit से राइट ओफ हो जाएगा तो by PL किया 2000 balance बचा 8 अगले साल 8 फिर by PL account 2000 किया balance बचा 6 फिर balance 6000 तारा उतार दिया और अगले साल by PL account 2000 और by balance CD 4000 2000 चुकि यहाँ पर 3 साल की information है 3 साल की account बनाए जारे है इसलिए यहाँ balance रोग दिया अगले entry यह account हम बना रहे है royalty royalty account जैसे कि आप देख रहे है royalty to landlord यानि कि बाबा रामदेव को देनी है PL से राइट ओफ करनी है royalty में to baba rámदेव 30,000 by PL फिर to baba rámदेव by PL to baba rámदेव और by PL के नाम से यह लिखा गया इसमें कोई दिक्का नहीं फिर baba rámदेव account हम ने बना और चुकि royalty का भुकतान अगले महीने वो अगले वर्स कर रहे हैं तो पहले साल by royalty 30,000 to balance by royalty to balance आगया यह balance यहां लिखा इसका payment कर गया 30,000 फिर अगले इस साल की royalty for 50 ली balance 50 बचाया इस balance को उतारा और इस साल की royalty one lakh ले ली और पहले साल वाली का भुकतान किया to bank 50 फिर इस एक लाग को उतारा गये एक लाग को नोट किया गया और फिर इस एक लाग का payment किया गया to bank तो इस ट्रेंट आपने देखा यहां हमने आपको copyrights में simple copyrights और advance royalty ध्यान रखेगा short note आ सकता है नज्राना पे और नज्राना के short note में आपको एक end टिकर के बतानी है कि when at the time of payment of advance royalty advance royalty debit to bank और फिर परतिवर्स write off करने पे PL account debit to advance royalty तो student यहां पर यह देखा बहुत महत्मून question हमने आपको करा और अब मैं उम्मीद करूंगा आप इस तरीके के question करते रहेंगे जो problem आएगी मुझसे पूछते रहेंगे और student वीडियो देखते रहेंगे समझते रहें और कोई problem है पूछते रहें ओके thank you student